हम आलू के पराठे, methi के पराठे तो बहुत बनाते हैं और वो टेस्टी भी लगते हैं, लेकिन आज हम आलू और methi के मिक्स पराठे बनाएंगे। एक ही पराठे में आपको दोनों पराठों का टेस्ट मिलेगा, तो आप ये रेसिपी ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, बहुत पसंद आएगी। और ये पराठे एकदम सॉफ्ट बनते हैं, तो बच्चों को टिफ़िन में देने के लिए एक परफेक्ट रेसिपी है। तो आप ये रेसिपी ज़रूर से ट्राई करना। नमस्ते फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरी चैनल Kitchenz And Me में। तो चलो शुरू करते हैं आलू methi का Paratha बनाने का। आलू methi के पराठे बनाने के लिए यहाँ पे हमने लगभग 100 ग्राम methi को अच्छे से धोकर सुखा लिया है और बारीक बारीक कट कर लिया है। हम इसके लिए आटा लगाते हैं। तो इनके लिए हमने 2 कप गेहूं का आटा लिया है। आटे में हम लगभग आधा चम्मच नमक मिलाएंगे, साथ ही 1 से 1.5 चम्मच घी डालेंगे। अगर आपको घी पसंद नहीं है तो आप उस घी की जगह पे तेल भी यूज़ कर सकते हैं। अभी ये तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम उसमें थोड़ी-थोड़ी करके जो कटी हुई methi है वो डालेंगे। इन्हें अच्छे से मिक्स करते जाएंगे और, अ, जो बाकी बची methi है वो भी इसके अंदर डाल देंगे। अभी म-, methi आटे के अंदर अच्छे से मिक्स हो गई है, तो थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हल्का सा सख्त आटा लगाएंगे, क्योंकि जब हम आटे को 15 से 20 मिनट रेस्ट के लिए रखते हैं तो वो थोड़ा लूज़ हो ही जाता है। तो लीजिए, ये हमने आटा गूंद के अच्छे से तैयार कर दिया है और आटा हमने थोड़ा सा टाइट लगाया है। अब हम ये आटे पे 1 से 1.5 चम्मच घी लगाएंगे और अच्छे से गूंथ कर चिकना बनाएंगे। ऐसा करने से भरवा पराठे बहुत ही बढ़िया बनते हैं। आटा लगा के तैयार हो गया है और अब उसे ढककर हम 15 से 20 मिनट तक रेस्ट के लिए रखेंगे। तब तक हम आलू का मसाला बना देते हैं। आलू का मसाला बनाने के लिए यहाँ हमने 3 बड़े आलू लिए हैं। आलू को उबालकर ठंडा होने के बाद उसका छिलका निकाल लिया है। अब हम उसको मैश कर लेंगे। आप चाहे तो उसको कद्दूकस भी कर सकते हो, पर एक बात का ख्याल रखें कि आलू का कोई भी चंक्स रहना नहीं चाहिए, नहीं तो Paratha बेलने के टाइम पे फट जाता है। अब हम इसमें मसाला करेंगे। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। टेंगी टेस्ट लाने के लिए आधा चम्मच आमचूर पाउडर डालेंगे। भुना हुआ जीरा लेंगे आधा चम्मच और उसके अंदर हम ऐड करेंगे गरम मसाला पाउडर। आप कोई भी ब्रांड का गरम मसाला यूज़ कर सकते हो। अभी उसके अंदर हमने डाला है हरी मिर्च 2 बारीक कटी हुई, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हो। और भुनी हुई कसूरी methi, उसकी फ्लेवर इन पराठों में बहुत ही अच्छी आती है, तो आप ज़रूर डालिए। और बहुत सारा, अ, चॉप्ड किया हुआ धनिया डालेंगे। हम यहाँ पे चो-, चटपटा मसाला तैयार कर रहे हैं। अभी सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आपको एकदम टेंगी मसाला बना के रेडी करना है। फ्रेंड्स, आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ कमेंट करो, फैमिली एंड फ्रेंड के साथ मेरे वीडियो को शेयर करो और लाइक करो।
तो यहाँ पे हमारा मसाला बनके तैयार हो रहा है। अगर आपको इस स्टेज पे कोई भी चीज़ कम लगे तो ऐड कर सकते हो। इधर हमें आटे को रखे हुए 20 मिनट हो गई है। अब आटे को एक बार फिर से गूंथ लेते हैं अच्छे से, ताकि ये और चिकना हो जाए। तो चलो अभी Paratha बनाते हैं। तो इसके लिए हम पहले पेड़े तोड़ लेते हैं। थोड़े बड़े साइज़ के पेड़े लेंगे क्योंकि हम यहाँ पे भरवा Paratha बना रहे हैं। अब ये पेड़े बन के तैयार हो गया है तो उसे सूखे आटे में हम लगा देंगे और दोनों अंगूठों से प्रेस करते हुए कटोरी जैसा शेप देंगे। तो आप देखिए यहाँ पे मैंने एक कटोरी जैसा शेप बना के रेडी कर दिया है और इसमें हम अच्छे से आलू का मसाला भर भर के तैयार करेंगे। अभी ये मसाले को नीचे की ओर लेके चलिए अंगूठों की हेल्प से और आटे को ऊपर लेकर आइए और इसी तरह से पैक कर लीजिए। इनमें ज़्यादा एक्स्ट्रा आटा नहीं है, इसलिए मैंने इसी में ही पैक कर लिया है। अभी उसको फिर से हम सूखे आटे में लगाएंगे और हल्के हाथों से बेलेंगे। हल्के हाथों से बेलेगा नहीं तो मसाला बाहर निकल आ जाएगा। तो हम ऐसे, अ, Paratha बेल के तैयार कर देंगे। आप अपनी इच्छा के अनुसार Paratha बेल के तैयार कीजिए। तो यहाँ पे एक Paratha बनके रेडी हो गया है।
अभी पराठे को गरम तवे पे डाल दीजिए। गैस की फ्लेम कभी मीडियम टू हाई और कभी मीडियम रखते हुए पराठे को घी, तेल और Butter लगा के सेक लीजिए। आपको जो भी पसंद है वो लगा के आप अच्छे से उसको सेक लीजिए। दोनों साइड से हम लोग पराठे को सेकेंगे। अभी ये पराठे को कलची से हल्का हल्का प्रेस करते हुए दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लीजिए। तो आप देख सकते हो एकदम करारे और गोल्डन ब्राउन Paratha बनके तैयार है। इसी तरह से हम सारे पराठे बना देंगे और आप ये Paratha ज़रूर बनाओ, बहुत ही बढ़िया बनते हैं, आपको और आपके बच्चे को बहुत पसंद आएगा। तो ये एक Paratha बनके तैयार है। हम सारे पराठे इसी तरह से तैयार करेंगे और हमने एक और Paratha तैयार करने के लिए रख दिया है। इन पराठों को आप दही और अचार के साथ सर्व कर सकते हैं, या तो फिर ये Paratha के साथ कुछ भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, वो अपने आप में ही बहुत स्वादिष्ट होते हैं। तो फ्रेंड्स, रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को Like करो, Share करो और मुझे Comment भी कर सकते हो और Comment करके बताएं कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी। चैनल को Subscribe करना मत भूलना। तब तक मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.